नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आपके दाम्पत्य जीवन में कोई तीसरा आ गया है? क्या आपके पार्टनर का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है? दोस्तों, एक इंसान सारी दुनिया से जंग तो जीत जाता है, लेकिन जब जंग अपने आप से हो, यानी अपने पार्टनर से हो, तो वो हार जाता है। जी हाँ, क्योंकि जब बात हमारे प्यार की आती है तो हम किसी के साथ बताना मंजूर नहीं करते, और शादी के बाद तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि शादी एक ऐसा रिश्ता है जहां विश्वास पर टिका होता है। अगर रिश्ते में विश्वास नहीं है तो शादी टूटने में वक्त ज़्यादा नहीं लगता। आपकी शादी मजबूत रहे या किसी कारणवश आपके पार्टनर के जीवन में कोई आ गया है और उसको निकालकर बाहर फेंकना चाहते हैं, तो आज का वीडियो अंत तक देखें। आज के इस वीडियो को आप देखें और आपको पता चलेगा कि कितनी आसानी से आप अपने पार्टनर, अपने जीवन साथी से तीसरे इंसान को कैसे बाहर निकाल के फेंक सकते हैं। अब यहां पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं दोस्तों, अगर आप किसी से करते हैं प्यार और उसके साथ आप लव मैरिज करना चाहते हैं या लव मैरिज को अरेंज करना चाहते हैं या उसके घर वालों को मनाना चाहते हैं, या आप किसी को पसंद करते हैं और उसको अपने वश में कर कर मन चाहा काम करवाना चाहते हैं, तो एक बार गुरुजी को जरूर कॉल करें। हमारा फ़ोन नंबर है seven zero one four three six seven four three zero. तो माताओं और बहनों, अगर आपके पति के जीवन में कोई दूसरी औरत आ गई है, यानी आपकी सौतन आ गई है, तो आपके लिए जीवन कितना मुश्किल हो जाता है हम समझ सकते हैं। क्योंकि ऐसी स्थिति में पति ना तो बच्चों की तरफ ध्यान देता और ना पत्नी की तरफ ध्यान देता है, और उनकी ये बेरुखी बर्दाश्त नहीं हो पाती है। इसलिए अगर आपके जीवन में ऐसा कोई आ गया है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। इससे पहले कि बात आपके हाथ से निकल जाए तो एक अचूक उपाय, इस उपाय को अपनाकर आप अपने पति को अपने प्यार से पागल कर सकती है। वो किसी को दूसरी औरत की तरफ मुड़ के भी नहीं देखेगा और उन्हें आपकी इस दुनिया की सबसे खास और सुंदर महिला लगेगी, जिसे आप छोड़कर जाने से डर लगने लगेगा। उनके दिल में सिर्फ और सिर्फ आपके लिए प्यार होगा, किसी और के लिए नहीं। जब आपके पार्टनर के जीवन में कोई तीसरा आ जाता है तो हमारी जिंदगी नर्क जैसे लगने लगती है। हम ये सोचने लगते हैं कि हमने अपने प्यार में कहां कमी कर दी, जो तीसरा हमारी जिंदगी में आकर, अगर आप भी ऐसी स्थिति से परेशान हैं या जूझ रहे हैं तो आपकी परेशानी का खत्म होने का समय आ चुका है, क्योंकि आज का अचूक और टोटका मैं आपके लिए लेकर आया हूं। अगर आप इस उपाय को करते हैं तो आपकी जिंदगी में वो पराई औरत जो आपके पति की जिंदगी में आ गई है वो निकलकर बाहर चली जाएगी और आपका पति आपके लिए पहले से भी ज्यादा बढ़कर आपको प्यार करेगा। तो अब आपको परेशान नहीं होना, इसका उपाय करना है। तो आइए बिना समय बर्बाद करें मैं आपको वो उपाय बताता हूं। आपको शाम के समय अपने मंदिर में दीपक जलाना है और उसी समय एक कागज लेना है और उस कागज पर अपने पति का नाम लिखना है, दूसरी ओर उस महिला का नाम लिखना है और इधर महिला का नाम लिखना है, फिर क्रॉस कर कर अपने पति का नाम लिखना है। इसमें क्रॉस कर कर निशान बना दें और भगवान पर विश्वास करते हुए अपनी मन्नत को उस दीपक के सामने मांगना है। इस कागज को आपको उस दीपक के सामने जला देना है। ऐसा आपको लगातार तीन दिन तक करना है और ये करते वक्त आपको एक मंत्र का जाप भी करना है। ध्यान से सुनिएगा इस बात को। और वो मंत्र है ओम ही हींग सा काशाय नमः। इस मंत्र का जाप करें। इससे आपके पति और दूसरी औरत के बीच जो रिश्ता है वो समाप्त हो जाएगा और आपका पति मुड़कर कभी भी उस औरत की तरफ नहीं देखेगा और सिर्फ और सिर्फ वो आपसे प्रेम करेगा, आपको पहले से भी ज्यादा प्यार करेगा और, और आपके साथ अपना जीवन व्यतीत खुशी-खुशी करेगा। और इस उपाय को अपनाएं और अपने दंपत्ति जीवन को खुशहाल बनाएं। दोस्तों, अब समय आ गया है आपसे विदा लेने का। अगर आप किसी से करते हैं प्यार और लव मैरिज करना चाहते हैं और लव मैरिज को अरेंज करना चाहते हैं और उसके घर वालों को मनाना चाहते हैं, तो आप किसी को पसंद भी करते हैं और उसको अपने वश में कर कर अपना मनचाहा काम करवाना चाहते हैं, तो एक बार गुरुजी को कॉल कीजिए। हमारा फ़ोन नंबर है seven zero one four three six seven four three zero. तो यही कामना के साथ आप हमेशा खुश रहे, माता रानी की कृपा आप पे यूं ही बरसती रहे। जय माता दी।